अस्सलाम वालेकुम, Open Mic Cafe में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा। नाज़रीन, गुज़िश्ता माह होने वाले पीपीएससी एग्ज़ाम के पेपर्स लीक होने का स्कैंडल सामने आया। ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि पर्चे लीक हो जाते हैं। आज तक इसका कोई सद्देबाब क्यों नहीं किया गया? और बात करें अगर इस गवर्नमेंट की तो पीटीआई हमेशा प्रेफर करती है मेरिट को और फेयर सिलेक्शंस को। सो अब की बार क्या हुआ, लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उस सब के ऊपर बात करेंगे हम अपने पैनलिस्ट से, अपने रिसर्चर से और डमी म्यूजियम से आए चंद गेस्ट से। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आप कौन है जनाब?
जी तैमूर तबरेजी मेरा नाम है।
या मेरे मौला,
ये सिर्फ अपने नामां दी किताब छाप रहे हैं।
नहीं, तैमूर तबरेजी देखे ना, उसमें एलिट्रेशन तो बड़ी है।
बिल्कुल,
दोनों सेंट्रल एशिया।
मैं इस वक्त आपको बता नहीं सकता कि मैं कितना एक्साइटेड हूँ। मैं इतना बड़ा फैन हूँ आपका सर कि मुझे इतना अच्छा लग रहा है आपसे मिलके, यकीन करें।
और मैंने
आपकी जो बातें हैं, जैसे आप कहते हैं कि तवक्कल करना चाहिए, सच बोलना चाहिए, इंसाफ की बात है, मैं बिल्कुल वैसा ही बनना चाह रहा हूँ सर।
ये हैं कौन वैसे?
सर ये वही हैं जिनकी आजकल इंक्वायरी हो रही है पर्चे लीक होने पे और ब्राइब करने पे।
ओए होए
सर, ओए होए ना करें, बिला वजह सर मुझे इम्प्लीकेट किया जा रहा है, ऐसी कोई बात है नहीं, मैं बहुत ऑनेस्ट आदमी हूँ।
अच्छा सिर्फ एक बात बताएं, बाकी छोड़ें, ऑनेस्टी वॉनेस्टी को छोड़ें, कितने बनाए थे?
सर मैं ऐसा नहीं हूँ, देखें ये आप आप गलत कर रहे हैं।
अगर आपने नहीं ये बात करनी तो फिर ठीक है, क्योंकि हो सकता है मैं आपकी सिफारिश कर देता, हो सकता है मैं आपके लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर पैदा कर देता कहीं।
वो क्यों सर?
इसलिए कि इकबाल जुर्म कर लेना ना नदामत शो करता है।
Yes.
आप अगर अपने किए पर नादिम हैं तो माफ तो अल्लाह भी करता है।
बेशक।
आप कौन होते हैं?
ये नादिम नहीं हो सकते।
नहीं, मुझे उसकी शक्ल से लग रहा है।
सर देखें, बंदे से गलतियां तो हो ही जाती हैं।
आपने कितने की गलती की ये वाली?
नहीं, ये आप गलत कह रहे हैं, मुझसे और गलतियां हुई हैं।
अच्छा, ये, ये कैफियत भी रहती है गो मगू की, तज़ब्ज़ब की, डिनायल एंड एक्सेप्टेंस टुगेदर, इसको कहते हैं अच्छाई और बुराई गुत्थम गुत्था होती है।
डिनायल,
जुम जुम नासेट और पतक्कन कुसाई।
और जुम जुम किसने कहा था?
पता नहीं पाए तुसी कुछ क्या होना।
तालीम द्वारे अच्छी
लग रहा है, बहुत अच्छी तालीम।
जी मैंने जुम जुम किया, मजा आ गया यकीन करो। जुम जुम सब बदन, तुसी गाना सुने? जुम जुम सब दिन
चंचल चितवन,
हाँ, धीरे से तेरा यूं मुस्काना, मुझे दोष न देना
मुझे दोष ना देना,
घर वालों,
घर वालों।
मुझे दोष ना देना जग वालों।
ਤੁਸੀਂ घर वालों को कह रहे हो?
इसलिए कि तुम शर्मिंदा कर रहे हो अपने घर वालों को। वो एक लड़का ही काफी है, ऊपर से तुम आइसिंग ऑन द केक.
आज केक मंगाया ਤੁਸੀਂ? I love icing on the cake. ਇਹ ਸਾਲ ਕੇ ਮੈਂ ਆइसिंग ऑन द केक ਮੰਗਾਇਆ ਸੀ।
केस।
ਹਾਂਜੀ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਸੀ ਭਾਈ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ।
कौन लोग हैं ये?
क्या
ਆਈਸੀਫੋਨ ਦਾ ਕੇਸ।
वैसे इसको नालायक करने में आपका बड़ा हाथ है।
ਅੰਮੀ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ?
ਕੀ ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ
ਤੁਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਨਸੀਹਤਾਂ 'ਚ ਹੀ ਪੈ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਚੁੱਪ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ।
ਲਾਡਲਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਹੈ।
काम क्या करते हो?
ਮੇਰੇ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਦੋ ਸ਼ੋਰੂਮ ਹੈਗੇ ਨੇ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ।
किस चीज के?
ਹੋਰ ਪਾਥੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ੋਰੂਮ ਹੁੰਦਾ।
यार तुम्हारे अंदर से ਮਾਈ ਦੀ ਝੁੱਗੀ क्यों नहीं निकलती?
ਮਕਸਦ ਹੈ ਕੋਈ।
ਇਹ ਇਹ ਬੇਟਾ ਮੇਰਾ ਮਾਈ ਦੀ ਝੁੱਗੀ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮਾਈ ਉਹ ਮੰਗਣ ਗਈ ਸੀ।
ये दोनों हर बात पे जुगत ही करते हैं और कोई काम की बात नहीं है।
मैं
ये वहीं से हैं दोनों?
नहीं नहीं, ये इधर से है, मैं तो लाहौर से हूँ। ਲਾਡਲਾ ਬੇਟਾ 16 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹੋਇਆ ਆਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ।
ਹਾਂਜੀ, ਟੌਪ ਕੀ।
नहीं, सोलह साल बाद कैसे हुआ?
ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੁੱਟਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਹੋਇਆ।
ये क्या बेहुदगी है।
ਇੱਕ ਬਾਬੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ 6 ਧੱਫੇ ਮਾਰੇਗਾ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਆਸ ਉਮੀਦ ਹੋਏਗੀ।
अच्छा,
ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਧੱਫਾ ਮਾਰਿਆ, ਦੋ ਮਾਰੇ, ਤਿੰਨ ਮਾਰੇ, ਚੌਥੇ ਧੱਫੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਹ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ। ਦੋ ਧੱਫੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਾਬੇ ਨੇ ਵੀ ਮਾਰੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ। ਬਸ ਫਿਰ ਮੰਨਤਾਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ।
अरे मुझे पता है क्या याद आ रहा है?
ਹਾਂਜੀ,
इमैक्युलेट कंसेप्शन।
हम्म, बिल्कुल याद आई।
आपको याद आई? अच्छा जी, मामला क्या है, जरा केस शुरू करें।
चंद रोज़ पहले sir Punjab public service commission के इम्तहानात हुए थे। उन्होंने 58 सीट्स के लिए इम्तिहान लेना था, लेकिन वो पेपर्स लीक होने का स्कैंडल सामने आ गया। उसके बाद पंजाब हुकूमत की तरफ से बहुत सख्त कार्रवाई की जा रही है, गिरफ्तारियाँ भी की की गई हैं। लेकिन इसमें देखने वाली बात यह है कि ऐसे वाक़यात सिंध में तो होते रहते थे या बलूचिस्तान से भी इत्तलात आती थी, पंजाब में काफ़ी अरसे तक ये मामला कंट्रोल में होया था इम्तिहानी पर्चे लीक होने का, लेकिन अब काफ़ी अरसे बाद ये स्कैम सामने आया है। तो ये अब चूँकि पिछले आठ दस साल में कोई इस लेवल का बड़ा स्कैम सामने नहीं आया पंजाब के लेवल पर, इसलिए स्कैम को बहुत बड़ा माना जा रहा है। और इसमें ये जो नौकरियां थी ये सब ऐसी पोजीशंस थी रेवेन्यू डिपार्टमेंट में कि जहाँ जिसको कहा जाता है कि रिश्वत खोरी करना, गबन करना बहुत आसान होता है। तो यहाँ से अक्कासी हो रही है कि इन 58 सीटों के हसूल के लिए कैंडिडेट्स लाखों रुपया देने को तैयार थे। तो आप खुद सोचें कि जहाँ बुनियाद ऐसी हो तो बाद में करप्शन की क्या सूरत हाल होगी। कोई उम्मीदवार कोई सीट खरीदेगा आठ दस लाख की तो उसकी पहली प्रायोरिटी होगी कि चंद माह के अंदर अंदर अपना पैसा पूरा किया।
बिल्कुल।
उसको पैसे को प्रॉफिट समेत वापस ले। एफ एस जे, आप क्या कहते हैं इस बारे में?
देखिए, दो तीन चीज़ें हुई हैं, क्योंकि हमारे तालीमी निज़ाम में बहुत ज़्यादा डेग्रेडेशन हुई है, बहुत ज़्यादा ख़राबी आई है।
जी। हम्म। जी।
ये जो इम्तिहान की जिसकी बात कर रहे हैं, ये सारे कंपेटिटिव एग्ज़ाम्स होते थे, ठीक है ना।
बिल्कुल।
कंपटीशन का नाम दिया जाता था और बेहतरीन लोग जो हैं इन इम्तिहानों में चुने जाते थे।
बिल्कुल।
जब यहाँ तक नौबत आ गई है कि इन नौकरियों के लिए वो लोग आके अप्लाई कर रहे हैं जिनमें काबिलियत नहीं है, जिनमें सलाहियत नहीं है, और वो सिर्फ जो है पर्चे जो है वो कहीं ना कहीं से ख़रीद के तैयारी करके वो इम्तिहान दे रहे हैं।
हम्म।
मैंने पिछली दफ़ा तज़किरा किया था, एक प्रोफेसर है अपने बेटे के साथ तस्वीर उतरवा रहा है और बड़ी प्राइड फील कर रहा था, और वो बाद में पता चला जी उसने टॉप ऐसे ही नहीं किया था, पैसे खर्च करके।
हाँ जी,
ओए होए होए।
आपका तालीमी निज़ाम ही यकसा नहीं है। ਚੌਥੀ ਦਾ ਕੋਰਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਵੀਂ ਦਾ, ਛੇਵੀਂ ਦਾ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਬਿਲਕੁਲ।
तो डिफरेंट ही कोर्स होते हैं, कोर्सेज एक।
आप बहुत जाहिल हैं भाई वैसे, माफी के साथ।
यार आप सीरियसली बताएं, आपने प्राइमरी लेवल तक तालीम ली हुई है?
ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕੀਤੇ ਜਨਾਬ, ਚਾਰ ਸਬਜੈਕਟਾਂ 'ਚ ਕੰਪਾਰਟ ਆਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੋਰੂਮ ਖੋਲ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਗਏ ਨਹੀਂ।
फिर अंडर मैट्रिक हुए ना,
ਇਮਤਿਹਾਨ ਦੇ ਦੋ ਤਾਂ ਮੈਟਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ?
इम्तिहान दिया ही नहीं होगा,
ਤੇ ਕੰਪਾਰਟ ਕੀ ਪਾਏ ਰਜ਼ਾਈ ਚੋਂ ਆ ਗਈ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੀ ਅੱਬੂ ਵੇਖ ਲਓ ਫਿਰ।
ਹਾਂ ਬੇਟਾ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੈਂ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਬੇਟਾ।
ਅੱਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ।
सर ये खुद भी जाहिल है और बेटे को भी जाहिल रखेगा और इसका बेड़ा ही गर्क होना है।
नजर आ रहा है,
पैसा कमाई जा रहे हैं सुबह शाम, तुम्हें नजर नहीं आ रहा?
और पैसे ही सब कुछ नहीं होता।
ਦੱਸੋ ਆਪ ਤਾਂ ਸਭ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ?
बिल्कुल नहीं होता।
पैसा आपका एसेट नहीं है, जो आपके साथ बैठे ना, इसने चलाना है सारा कुछ।
ये भी एसेट नहीं है इसका, ये भी तबाह कर बैठा है।
ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹਰ ਵਾਰੀ ਕਾਲਜ 'ਚ ਟੌਪ ਕਰਨਾ।
और कैसे, ऐसे कैसे?
ਐਸੇ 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 ਹੀ।
बूटी माफिया।
ਭਾਵੇਂ ਬੂਟੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਲਾਈ, ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਲਾਈ।
हाँ ज़हीन ही तुम बहुत हो
ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ।
नहीं, ये शुमाइल बहुत लायक आदमी है,
यार। क्या शुमाइल, क्या नाम है उसका?
बड़ा।
ਸਰ ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, ਇਹ ਸ਼ੁਮਾਇਲਾ ਹੁੰਦਾ ਬਾਲ ਬਾਲ ਬੱਚਿਆ ਜੀ।
हमारा एक दोस्त है शुमाइल, लेकिन ये शुमाइल नहीं लगता।
ਫਿਰ ਤੋਂ ਐਡਾ ਗੁੱਸਾ ਕਿਉਂ ਲੱਗਿਆ?
वो शुमाइल बहुत लायक है, ये नालायक है।
ਇੱਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 20 ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਾੜੇ ਸੁਣਾਏ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਣੀ।
ਆਪ ਆਪਣੀ ਮੁਝੇ
अच्छा उन्नीस का पहाड़ा सुनाओ।
19 ਇੱਕ 19, 19 9 ਤੋਂ 18 ਦਾ
ਉੱਨੀ ਦੂਨੀ ਦੂਣੀ ਉੱਨੀ ਦਾ
उन्नीस दूने अठत्ती।
ਉੱਨੀ ਦੂਨੀ ਅਠੱਤੀ,
ਤੀਆ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਹੁਣ?
ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪੰਜੀ ਤੀਹ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਉੱਨੀ ਦਾ ਬੜਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ।
ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ 19 ਦਾ ਤੀਆ ਕੀ ਬਣਨਾ।
Shut up.
उमर साहब, बात यह है कि टेस्टिंग का जो निज़ाम है उसको देखने की ज़रूरत है कि इम्तिहान किस किस्म के इम्तिहान जो हैं वो दिए जाते हैं और किस तरीके से जो है जो कैंडिडेट होता है जो वो इम्तिहान लेता है वो किस तरह इम्तिहान लेता है। अब तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ गया है, टेक्नोलॉजी आ गई है, आप इस तरह का निज़ाम बना सकते हैं कि कोई चांस ही ना हो कि पेपर लीक होगा, कोई बूटी चलेगी, कोई तरीका होगा कि मैं चीटिंग करके पास हो जाऊँ। तो क्यों नहीं कर रहे हम?
सर असल में जो कंपटीशन के जो इम्तिहानात होते हैं सरकारी नौकरियों के, इनका हम तरीका और फार्मूला देखें तो ये सारे पुराने तरीके फार्मूले हैं। वो पाँच साल के पेपर्स पिछले तैयार कर लिए जाते हैं, उनके सवाल, उनकी गाइड्स दस्तयाब हैं, वो रटे रटाए सवाल रट लिए जाते हैं, उनको जाकर वहाँ हल कर दिया जाता है। असल मामला जो आप फरमा रहे हैं उसका तरीका ये होना चाहिए कि फिर इंटरव्यू में बहुत सख्त तरीके से कैंडिडेट को गुजारा जाए। इंटरव्यूज़ होते तो हैं, बराए नाम लिए जाते हैं, हम जानते हैं, लेकिन फिर वो स्क्रूटनी का तरीका ये होना चाहिए, क्या ये कैंडिडेट जिसकी रट्टे की सलाहियत तो है, लिखने में इसने दिखा दिया, क्या वाकई ही ये अपने आप को उस अहलियत के तौर पर साबित कर सकता है? तो सर मेरे ख्याल से जो वेस्टर्न ममालिक में भी तरीका है कि इंटरव्यू का तरीका ज़्यादा सख्त कर दिया जाए, वो बोर्ड ज़्यादा वसी कर दिया जाए,
वो भी है, वो भी है, और इम्तिहान का तरीका भी चेंज हो सकता है ना।
तरीका भी चेंज हो, रटा रटाया सिस्टम ना हो, एनालिटिकल सिस्टम ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए।
जो एनटीएस है, जो नेशनल टेस्टिंग सर्विस है, बिल्कुल ठीक है ना। अब आगा खान के जो एंट्री टेस्ट होता है बड़ा तगड़ा टेस्ट होता है, ठीक है ना, आसानी से नहीं आप उसमें दाखिल हो सकते।
जी जी बिल्कुल,
यही चीज़ जो है यूनिवर्सिटीज़ में, कुछ यूनिवर्सिटी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका स्टैंडर्ड इतना लो है टेस्टिंग का, ठीक है ना, बहुत लो स्टैंडर्ड है बिल्कुल।
जी जी, उनका तो बहुत लो है वो बराए नाम टेस्टिंग होती है सर।
तो वो सबको आदत पड़ गई है ना उसकी, ठीक है ना।
हाँ बिल्कुल
मास्टर्स भी करके आते हैं फिर भी सलाहियत नहीं होती, नहीं है।
सर, एमफिल करने के बाद सलाहियत नज़र नहीं आती।
लेकिन सर मैंने पूरी स्ट्रगल की है।
किस चीज़ की?
पढ़ा हूँ।
ਮੈਂ ਤੇ ਇਸ ਹੱਕ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਐਫ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਪੜ੍ਹੇ ਆਪਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੰਭਾਲੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦਾ ਸ਼ੌਕ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਪੁੱਤਰ।
हाँ। तो डिग्री खरीद के दे देनी सी।
ਉਹੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜੀ, ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਸਾਡਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਹੈ।
ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ।
ਕੀ ਕਰਨ?
ਪੱਖੇ ਪੁੱਖੇ ਠੀਕ ਕਰਨ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ੀਅਨ ਸਨ।
मैं नहीं मानता, वहां पे इलेक्ट्रिशियंस भी बड़े सेंसिबल लोग जाते हैं।
ਤੂੰ ਦਾਦੇ ਦੀ ਬਿਸਤੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਪਾਗਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ? ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਤਰ ਓਏ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਨ।
अच्छा, ये कुछ मासूम है, इसके अंदर कुछ बेहतरी की रमक है, वो बिगड़ा हुआ है बहुत ज्यादा।
ਆਓ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸ਼ੋਰੂਮ ਤੇ ਚੱਕਰ ਤੇ ਲਾਓ। ਹਾਏ ਹਾਏ।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਡੀ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦੇਣਗੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਡੀ।
हाँ, गाड़ी इनके पास बहुत अच्छी, मैंने भी एक गाड़ी खरीदी इनसे, बड़ी अच्छी स्मूथ चल रही सर।
खरीदी है या तोहफे में ली है?
नहीं नहीं नहीं, खरीदी है मैंने, आप तोहफा क्या
वो पचास लाख की गाड़ी इसने दस लाख में खरीद ली होगी।
ਇੰਨਾ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਆਂ, ਇਹ ਸਾਲ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰਾ।
ਸਾਲਾ नहीं लगता, लेकिन बच्चे ने इम्तिहान भी तो देना है ना।
ਉਹ ਆਪ ਬੜਾ ਕਾਬਲ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਹਰ ਇਨਵਿਜੀਲੇਟਰ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਐਡਵਾਂਸ ਦਿੱਤੇ ਨੇ।
वाह।
ਔਰ ਸੁਪਰਡੈਂਟ ਵੈਸੇ ਬਨੋਈ ਮੇਰਾ।
बाकी
ਪੈਸੇ ਦੇ ਕਿਲੋ ਆਇਆ ਕਮਾਲ ਹੈ।
किसको पैसे दिए थे?
ਛੱਡ ਦਿਓ, ਜਾਣ ਦਿਓ, ਹੁਣ ਤੇ ਹਕੂਮਤਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈਆਂ।
ओ।
नहीं तो वो कैसे हेल्प करते हैं? चीटिंग करवाते हैं?
ਉਹ ਚੀਟਿੰਗ ਚੀਟਿੰਗ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਔਨ the spot cheating ਦੇ ਮੈਂ ਸਖਤ ਖਿਲਾਫ ਹਾਂ, ਲਾਨਤ ਭੇਜਣਾ ਮੈਂ।
तो फिर क्या करते हो?
ਸਿੰਪਲ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਰਚਾ ਘਰ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਨਾਲ ਦੋ ਬੰਦੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ।
वो क्या करते हैं?
सर, इनके पास शीट्स होती हैं।
वो जो दो बंदे आए।
जी जी, दो बंदे आए, उनके पास शीट्स हुई सर, उन्होंने उस कैंडिडेट से, यानी स्टूडेंट से उसकी लिखाई में पर्चा हल करवाया, बताएंगे सब कुछ। ये पर्चा हल करवाने के बाद पर्चे को दोबारा सील बंद करके वापस सर ले गए। ये पूरा तरीका है सर।
ओए, ओए।
लेकिन सर शीट्स पे तो अक्सर नंबर लिखा होता है कि जिस रूम से आपका कैंडिडेट स्टार्ट हो रहा है, आपके ऊपर, आपके पास वही नंबर आता है।
वही नंबर होता है ना, उसी नंबर की शीट।
देखिए, जो सिस्टम है ना, उसमें इतने फ्लॉज हैं कि उसको एक्सप्लॉइट करना बड़ा आसान है। जो पर्चा बनाता है, जो पर्चा जिसके तहवील में होता है, जो पर्चा डिस्ट्रीब्यूट करता है, जो इन्विजिलेटर होता है, उसके बाद जो एग्जामिनर है जिसने पेपर चेक करना है, ये सब इस सिस्टम का हिस्सा है।
सर, अभी इस मामले में कंप्यूटर का एक एक्सपर्ट था, उसके हाथ के पर्चा लगा, जो ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की बात कर रहा हूँ, उसने फिर उस पर्चे को यूएसबी में कन्वर्ट किया और फिर आगे फरोख्त करने का अमल शुरू किया।
यही चीज़ है ना, सिक्योरिटीज़ जो हैं उसी हिसाब से रखी जाती हैं। अगर कोई पर्चा किसी भी कंप्यूटर में है, उस कंप्यूटर में यूएसबी का एक्सेस नहीं होना चाहिए कि उसको कोई डाउनलोड कर सके, या नेटवर्क में इतनी इंटेलिजेंस होनी चाहिए, सिक्योरिटी होनी चाहिए, जो डाउनलोड करता है उसका नाम जो है वो आना चाहिए, एक्सेस होना चाहिए, पासवर्ड होगा, कोई प्रोटेक्टेड होगा, तब जाके बात बनेगी।
अलार्म हो जाए, कुछ
उमर साहब, इस जुर्म में और कौन कौन से तरीके इस्तेमाल होते हैं?
देखिए, बूटी का तरीका तो काफ़ी पुराना हो चुका है। जिस तरह मैंने कहा कि अब मौके पे सर चीटिंग होती है, वो तरीका तो पुराना हो चुका है।
वो मौके पे चीटिंग जो होती है,
उसका एक और इशू भी होता है, उसमें कोई स्टूडेंट या कैंडिडेट सही तरीके से पेपर डील भी नहीं कर सकता, क्योंकि वो तीन घंटे या डेढ़ घंटे जितना भी जितना भी टाइम होता है उस दौरान वो बूटी यानी बोटी का खुलना सारा। इसलिए अब कोशिश की जाती है तो पेपर का पहले ही अंदाज़ा हो जाए, लीक हो जाए, या फिर बाद में जो है वो कुछ कार्रवाई की जाए। जो ऐसा माफिया सरगर्म होता है, इसकी कोशिश ये होती है कि पहले ही पता चल जाए, टीचर्स को इन्वॉल्व करके पेपर जिन्होंने तैयार किया होता है उनकी मदद लेकर उनको पैसा देकर पहले से ही लीक कर देते हैं।
सबसे पहले गेस बराए फ़रोख्त होता है, वो गेस नंबर वन होता है, उसमें फिफ्टी परसेंट इम्कानात होते हैं, यानी आधे क्वेश्चंस उसी में से आते
जी हाँ, यस,
उसमें होंगे और सेम क्वेश्चन सेम उसकी चॉइसेस आ रही होती।
हैं। एक गेस होता है जो असली, वो नाइन्टी परसेंट वही होता है। फिर ये वो गेस खरीदते हैं। और ये जो तरीका इसने बताया, दो बंदे आए, वो ये तो फुल प्रूफ है ना। ये तो इस मुल्क की चंद शख्सियात ऐसी हैं जो अपने बच्चों के इम्तहानात इस तरह करवाती रही हैं,
बिल्कुल
बिल्कुल सर।
इसके बावजूद उन्हें मतलूबा एडमिशन्स नहीं मिल सके।
अच्छा सर, इस सब का बड़ी अच्छा तरीके से पेश किया गया है। वाई चीट इंडिया, इमरान हाशमी की फिल्म है, ग़ालिबन दो तीन साल पहले की, उसमें सारा ये इस माफिया को बेनकाब किया गया।
ये बेनकाब होना चाहिए। इसका देखिए बहुत बड़ा इसका जो है ना वो इम्पैक्ट होता है।
यानी एक कैंडिडेट, एक नौजवान ये देख रहा है कि मैंने पैसे से कोई नौकरी ली है, पैसे से डिग्री ली है, तो सारी ज़िंदगी फिर उसका वो आप उसकी नफ्सियात का तयन कर दिया।
बिल्कुल वही है। और जो बाद में वो ख़राबी फैलाएगा, क्योंकि एक तो वो करप्ट है, दूसरा वो इनकॉम्पिटेंट है।
बिल्कुल
दैट्स द रीज़न हमारा ब्रेन ड्रेन होता है, सब लोग यहाँ से छोड़ के जाने को तैयार हैं और पाकिस्तान का फ्यूचर स्टेक पे है।
ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਪੈਸੇ?
ई
नहीं, ज़रूर करें, आपका राइट है ये।
Thank you sir.
इसी तरह ही तो आपके नेता, आपके सियासतदान, आपके लीडर्स वो आते हैं, पैसा खर्चते हैं, दस करोड़, पंद्रह करोड़, बीस करोड़ खर्च हो जाए, जो यही करेंगे जनाब इतने लाख हुआ है, बाकी तो लोगों ने रजाकाराना किया है,
हम्म
बिल्कुल।
अब इसको आप पकड़ नहीं सकते क़यामत तक। ये भी एक ढकोसला है जो इलेक्शन कमीशन ने ऐसे ही एक दे रखा है।
बिल्कुल डिकोसला, हाँ
बिल्कुल,
तो इलेक्शन लड़ते हैं, करोड़ों खर्चते हैं, उसको मल्टीप्लाई करते हैं अपने हिसाब से, अपने पसंद से, और वो फिर पूरे करते हैं।
अब उसकी वजह से आप ये देखें कि पूरा निज़ाम जो है, वही लोग आएंगे बार बार जो मौरूसी सियासत में हैं।
इलेक्शन ही महंगा हो गया।
नए पढ़े लिखे नौजवान जो आके इस मुल्क की तकदीर बदल सकें, उनको मौका ही नहीं मिल सकता।
हम्म
मुतवस्सित तबके से कोई लीडर नहीं आ सकता जब तक वो किसी निज़ाम, एक किसी पार्टी का हिस्सा ना बन जाए।
और हमारे अवाम भी इस मामले में इस कदर उजड हैं कि वो देखते हैं कि किसके बैनर ज़्यादा लगे हुए हैं, किसके पोस्टर ज़्यादा हैं, किसका कैंप ऑफिस तगड़ा है, किसके लोग मोबाइल हैं।
हम्म
बस इसी से अंदाज़ा हो जाएगा कि जीतना इसी ने है।
हम्म
तो जिसने जीतना है उसी से बना के रखो। काम तो हमें उससे पड़ना है, जमहूरियत से काम नहीं पड़ना, उसूल परस्ती से काम नहीं पड़ना, हमें जीते हुए बंदे से काम पड़ना है और उसी को जिताएंगे।
ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈ।
जी जी
लग रहा है बिल्कुल बना बनाया।
हाँ
और मैं पाकिस्तान में इसका सियासी फ्यूचर ताबनाक देखता हूँ।
ਗੱਲ ਗੋਲਮੋਲ ਹੋਏ, ਕੁਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ।
ये असल फसाद की जड़, ये करप्ट इंसान है, ये घटिया शख्स जो बैठा बड़े बोधे वाह के, ये है वाजिबुल कत्ल।
यानी कि अस्तगफिरुल्लाह सर, मैंने क्या,
एक ऐसा बंदा इबरतनाक सजा दें, क्या पच्चीस साल कैद बामुशक्कत।
हम्म।
और बामुशक्कत का मतलब है बामुशक्कत।
ना जी जी, और ये फिफ्टी परसेंट नहीं होगी, दिन और रात काउंट नहीं होंगे, तमाम for the rest of your life एक तरह से।
बामुशक्कत।
और इसकी तस्वीर आप डेली बेसिस पर चलाएंगे मैस मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, हर जगह पे। फिर आप देखिए आहिस्ता आहिस्ता इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा।
ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਬਣਾਓਗੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਇਬਰਤ? ਦੱਸੋ।
इस जैसों को
ਅਸੀਂ ਤੇ ਬੇਕਸੂਰ ਨਾ।
तुम कसूरवार हो, लेकिन और तरह के। हमारा मुजरिम ये नहीं है, ये है।
वो कैसे सर?
हमने इससे रखवाली के लिए, ये हमारा वॉच डॉग था,
बिल्कुल।
हम्म।
ये चोरों के साथ मिल गया। वो तो चोर हैं अज़ली और अबदी, उसने तो रहना है, तागूती कुव्वत हमेशा रहेगी। हमने जो फसील पे खड़े कर रखे थे तीर अंदाज, वो माले गनीमत इकट्ठा करने में लगे।
ਓਏ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਅੱਲੁਕ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਸਮਝੀ?
मुश्ताक साहब ऐसे ना करें, देखें।
ਓਏ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਰਵੇਜ਼ ਹੈ। ਵੱਡਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਨਾ।
ਹਾਂਜੀ ਵੱਡਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਚੁੱਕਦਾ ਟਾਇਰ ਅੰਡਰਪਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੱਬਾ ਜੀ ਜਾ ਪਏ ਕੜਾ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕੜਾ ਕੜਾ ਕੜਾ।
ਹਾਂ
फिर
ਉਹ ਥੈਲਾ ਜਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਣਾ?
ਅਬੇ ਸਾਹਿਬ, ਆਈ ਲਵ ਯੂ।
जनाब थैंक यू।
What was that?
ਗੱਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਿਫਟ ਕਰਨੀ ਹੈ।
हाँ
ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਐਡੀ ਉੱਚੀ।
लेकिन काम क्या करवाना है?
हाँ,
ਉਹ ਫੈਨ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਜੋੜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਕੋਲੋਂ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਲੈ ਸਕਦਾ? ਹੁਕਮ ਕਰੋ। ਹੱਸੋ ਨਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਬੜੀ ਸੀਰੀਅਸ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੱਸੋ ਜਨਾਬ।
और क्या
अब ठीक है।
ਅੱਛਾ, ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਨਹੀਂ ਡਰੀ। ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਾ।
नहीं होगा, कभी नहीं होगा।
ਕੰਪਨੀ ਚਾਹਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ।
तुम्हारे यार दोस्त हैं, तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं।
ਉਗੜੇ
कॉकरोचेस, बिच्छू, सांप,
ਇਹ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
ये कबर चुंदे ने।
ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਅਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ।
ओए होए होए, ये जुल्म ना कीजिए,
अब बनाओगे डॉक्टर
ਬਣ ਜਾਊਂਗਾ।
ਪਲੀਜ਼।
ये बंधे हुए हाथ।
ਨਹੀਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ, ਪਲੀਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਨਾਲ।
ਮੈਂ ਸਰ ਘਰ ਡੱਡੂ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਡੱਡੂ ਮੈਂ ਲੰਮਾ ਪਾਵਾਂ, ਉਹ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉੱਠ ਹੀ ਜਾਵੇ ਇੰਨੇ ਕਰਕੇ। ਬਸ ਫਿਰ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦੀ ਦਵਾਈ ਅੰਦਰ ਪਈ ਸੀ, ਉਹ ਮੈਂ ਡੱਡੂ ਨੂੰ ਚਮਚੀ ਕਰਵਾਈ, ਟੁੰਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਡਿੱਗਦਾ ਫਿਰ। ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ। ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰ ਕਿਹਾ ਦੇਸੀ ਨਾ ਪੀਆ ਕਰੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ 6 ਦਿਨ ਉਹਨੂੰ ਹੈਂਗਓਵਰ ਰਿਹਾ ਡੱਡੂ ਨੂੰ, ਹੋਰ ਕਿੰਨੂੰ।
किसको?
Viewers, आज के शो का वक्त खत्म हुआ। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।